Hey guys, this is Pratibha, welcome to the channel. Aaj ke is video mein main aap sabse share karungi chocolate cake बनाने की recipe. देख रहे हैं ना cake कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, और जितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है उतना ही ज़्यादा टेस्टी ये खाने में है और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इस cake की खास बात यह है कि इसे मैंने आटे से बनाया है, गेहूं के आटे से। इसमें मैंने मैदे का इस्तेमाल नहीं किया है। तो चलिए देख लेते हैं cake बनाने की recipe. Cake बनाने के लिए सबसे पहले हम cake टिन तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके का मैंने एक स्टील का टिफ़िन लिया हुआ है, उसमें मैं डाल दूँगी एक चम्मच तेल। आप तेल की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और पूरे cake टिन को हम अच्छे से ब्रश की मदद से ग्रीस कर लेंगे। और अब इसमें मैं डाल दूँगी एक चम्मच सूखा आटा और इसे हम अच्छे से पूरे टिफ़िन में यानी पूरे स्टील के बॉक्स में अच्छे से कोट कर लेंगे और एक्स्ट्रा आटा इस हम हटा देंगे। तो ये देखिए cake टिन तैयार हो गया। और अब cake जो है हम कढ़ाई में बेक करेंगे। तो इस तरीके की मैंने एक कढ़ाई ली है मोटे तले की, यानी नीचे का जो बेस है वो मोटा है, और इसमें हम रख देंगे वायर स्टैंड और ढक कर लो फ्लेम में इसे प्री हीट होने रख देंगे दस मिनट के लिए। तब तक हम बैटर तैयार कर लेते हैं। तो मिक्सी के जार के ऊपर मैंने इस तरीके की एक छन्नी रखी है, इसमें मैं डाल दूँगी एक कप गेहूं का आटा, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, दो चम्मच कोको पाउडर, और सबको हम अच्छे से छान लेंगे। तो इसे अच्छी तरीके से छान लेना है और ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है। आपको लगेगा कि इसे मैंने मैदे की जगह आटे से बनाया तो इसका टेस्ट अलग लगेगा, बिल्कुल भी नहीं, बहुत ही अच्छा इसका स्वाद आता है। तो इस तरीके से हम पूरे ड्राई इंग्रेडिएंट को यानी सूखे चीज़ों को हम अच्छे से छान लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी को अच्छे से छान लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे शक्कर। तो हाफ़ कटोरी मैंने यहाँ पे शक्कर ली हुई है, ये देख सकते हैं आप, और इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। क्योंकि हम इसे ग्राइंड करेंगे तो आपको पाउडर चीनी लेने की ज़रूरत नहीं है। और अब इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप यानी एक चौथाई कटोरी तेल। आप तेल की जगह बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक कटोरी दूध। तो एक कटोरी हमने गेहूं का आटा लिया था, एक कटोरी दूध और एक चौथाई कटोरी हम तेल लेंगे और सबको अच्छे से पीस लेंगे। बिल्कुल चिकना हमें पीस लेना। आप हाथों से इसे टच करिए, टच करने से आपको बिल्कुल भी दरदरा नहीं लगेगा, यानी कि आपका बैटर बिल्कुल परफेक्ट है, यानी शक्कर जो हमारी अच्छे से पिस गई है। तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल हम जब इसे ऊपर से गिरा रहे हैं तो इसमें रिबन सा बनता जा रहा है, यानी रिबन कंसिस्टेंसी का हमारा बैटर होना चाहिए। और अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक मिक्सिंग बाउल में, क्योंकि हमें इसमें एक इंग्रेडिएंट और ऐड करना है, इसलिए हम डायरेक्ट cake टिन में इसे नहीं ट्रांसफ़र करेंगे। तो अब मैं इसमें मैं डाल दूँगी एक चम्मच वाइट विनेगर। आपके पास अगर विनेगर नहीं है तो आप इसमें डेढ़ चम्मच नींबू का रस भी डाल सकते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर विनेगर डालने से जो है cake काफ़ी स्पॉन्जी बनता है, काफ़ी जालीदार बनता है, जैसे हम मार्केट से लेकर के आते हैं बस उस तरीके से। तो अब हम इसे डाल देंगे cake टिन में और इसे चार बार, तीन से चार बार इसे इस तरीके से टैप कर देंगे ताकि इसके अंदर कोई एयर बबल ना हो। तो अब जो कढ़ाई है वो भी प्री हीट हो गई है तो उसका ढक्कन हटाएँगे और cake टिन को हम उसके अंदर रख देंगे, यानी कढ़ाई के अंदर रख देंगे और इसे ढक कर 30 मिनट तक लो फ्लेम में बेक होने देंगे। 30 मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं cake काफ़ी अच्छे से बेक हो गया है। मैं इसमें एक नाइफ़ या फिर आप टूथपिक डालकर देख सकते हैं, ये देखिए, और नाइफ़ बिल्कुल क्लीन निकली है, यानी cake जो है वो अंदर से पक गया है। तो अब मैं इसे निकाल लूँगी बाहर और इसे हम ठंडा होने देंगे। तो जो cake है वो ठंडा हो गया है, आधे घंटे हो गए हैं, तो अब इसे हम डिमोल्ड कर लेंगे। तो चाकू की मदद से पहले हम इसके साइड्स में ये देखिए कुछ इस तरीके से हम निकाल लेंगे ताकि cake जो है काफ़ी आसानी से निकल जाए और बर्तन में ना चिपके। तो दो से तीन बार आप इस तरीके से हाथों से टैप कीजिएगा और ये देखिए cake जो है काफ़ी अच्छे से निकल गया है क्योंकि हमने इसे ग्रीस किया था cake टिन को। और ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बटर पेपर हो तो ही cake अच्छे से निकलेगा, आप इस तरीके से भी cake को निकाल सकते हैं। तो अब हम cake को ठंडा होने देंगे, कम से कम एक घंटे के लिए मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था और अब मैं इसे डेकोरेट करूँगी। तो यहाँ पे मैं अमूल का चॉकलेट सिरप इस्तेमाल कर रही हूँ। इस तरीके से हम इसमें दो से तीन टेबल स्पून चॉकलेट सिरप डालेंगे और नाइफ़ की मदद से यानी चाकू की मदद से अच्छे से cake के ऊपर फैला लेंगे। अगर आपके पास चॉकलेट सिरप नहीं है तो आप डार्क चॉकलेट आती है उसे भी मेल्ट करके यानी पिघला कर और इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए सभी चॉकलेट सिरप को मैंने अच्छे से cake के ऊपर फैला लिया है। अब इस शुगर बॉल है और ये आसानी से जहाँ cake वगैरह मिलता है बेकरी शॉप में मिल जाती है। ये जो हार्ट शेप के आप cake देख रहे हैं छोटे छोटे, इसे मैंने मतलब जो chocolate cake है उसे मैंने दो cake बनाए थे, जिससे कुकी कटर से एक cake को मैंने इस तरीके से हार्ट शेप में कट कर लिया और एक cake को मैं डेकोरेट करूँगी। तो आप आपके पास अगर आपको अगर दो cake नहीं बनाने हैं तो उसकी जगह लिटिल हार्ट्स आते हैं ना, बिस्किट्स आती हैं, आप उसको भी डेकोरेशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से पूरे पूरे cake में चॉकलेट सिरप लगा देंगे और ये जो स्प्रिंकल्स हैं, शुगर बॉल्स हैं, इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे। तो ये देखिए हार्ट्स भी तैयार हैं। और अब कर लेते हैं cake को डेकोरेट। तो उसके लिए जो हमने हार्ट शेप के cake बनाकर रखे हैं उसे हम इसके ऊपर रख देंगे।
ये देखिए कुछ इस तरीके से काफ़ी अच्छे से सेट डेकोरेट कर देंगे शुगर बॉल से।
और अब इसे हो जा।
तो यहाँ पे मेरे पास कुछ कलरफुल स्प्रिंकल्स हैं जिसे मैं शी शेप देते हुए डेकोरेट कर दूँगी और साथ ही साथ जो सिल्वर शुगर बॉल्स हैं उसे भी हम इसके ऊपर सजा देंगे। तो लग रहा है ना बहुत ही बढ़िया cake, बिल्कुल मार्केट जैसा chocolate cake लग रहा है देखने में और इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है। तो आप बनाकर ज़रूर देखिएगा। अब आप इसे birthday party में बनाइए या फिर anniversary में या फिर कोई स्पेशल डेज़ में, कभी भी आप इसे बनाकर खा सकते हैं। और जितना अच्छा ये देखने में लग रहा है, बनाना तो बहुत ही आसान है, आपने देखा ही, फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है बिना किसी झंझट के। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि मैं नए वीडियोस डालूँ तो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं एक नए video में एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.